Hello everyone, welcome to viral education class nine and ten Sanskrit. तो इस वीडियो में class 9 sanskrit के सूक्तिमौक्तिकम् चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर में टोटल 8 श्लोक हैं। तो पहले श्लोक में बोला जा रहा है कि धन तो आता है जाता है, पर अपने चरित्र की रक्षा करना बहुत जरूरी है, क्योंकि धन खत्म होने पर मनुष्य नष्ट नहीं होता, परंतु उसका चरित्र नष्ट हो जाएगा तो वह पूरी तरह से नष्ट हो जाता है। तो यही था पहला श्लोक। और दूसरे श्लोक में बोला जा रहा है कि धर्म का सार सुनिए, सुनकर समझ ले कि जो व्यवहार अपने लिए प्रतिकूल लगे उसे दूसरे के प्रति आचरण ना करें। तो यही था दूसरा श्लोक। और तीसरे श्लोक में बोला जा रहा है कि सभी प्राणी मधुर वचनों के बोलने से प्रसन्न होते हैं, अतः इसलिए हमें मधुर वाणी बोलनी चाहिए। मधुर वाणी बोलने में कंजूसी नहीं करनी चाहिए। तो यही था तीसरा श्लोक। और चौथे श्लोक में बोला जा रहा है कि नदियां स्वयं जल नहीं पीती, वृक्ष स्वयं फल नहीं खाते, बादल स्वयं फसल नहीं खाते, सज्जनों की समृद्धि दूसरों की भलाई के लिए होती है। तो यही था चौथा श्लोक। और पांचवें श्लोक में बोला जा रहा है कि पुरुषों को गुण प्राप्ति के लिए ही प्रयत्न करना चाहिए, क्योंकि गुणवान धनहीन व्यक्ति भी गुणहीन ऐश्वर्यशाली व्यक्ति के बराबर नहीं होता, अर्थात वह सबसे अधिक श्रेष्ठ होता है। तो यही था पांचवा श्लोक। और छठे श्लोक में बोला जा रहा है कि सज्जन लोगों की मित्रता दिन के प्रधार की छाया के समान होती है, शुरू में छोटी और धीरे धीरे बढ़ने वाली होती है। दुष्टों की मित्रता दिन के पूर्वाधार की छाया के समान शुरू में अधिक होती है पर अंत में कम हो जाती है। तो यही था छठा श्लोक। और सातवां श्लोक में बोला जा रहा है कि पृथ्वी तल को सुशोभित करने के लिए हंस जहाँ कहीं भी चले जाए उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, पर हानि तो उन तालाबों की ही होती है जिनका हंसों के साथ वियोग होता है। तो यही था सातवां श्लोक। और आठवें श्लोक में बोला जा रहा है कि गुण को जानने पहचानने वालों के लिए वास्तव में गुण गुण ही होता है, गुणहीन के लिए तो वे दोष ही होता है। नदियां स्वादिष्ट जल के साथ बहती रहती है, पर समुद्र में मिलकर वह भी योग्य नहीं रह जाता, मीन्स वह खारा हो जाता है। तो यही था सूक्तिमौक्तिकम् चैप्टर। तो इसी तरह से आप लोग को Animated video के माध्यम से सारे चैप्टर और सारे सब्जेक्ट को पढ़ाए जा रहे हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.